PERTH TEST मैच में इस समय तो हम डोमिनेट कर रहे हैं। मैंने एक वीडियो भी बनाई जहां पर मैंने कहा कि भाई PERTH TEST मैच में टीम इंडिया बिल्कुल जीतेगी और जीत के पोजीशन में हम हैं। लेकिन उसके पीछे रीजन भी है, because आपने पहले दिन ही सत्रह विकेट गिरते हुए देखे पर्थ के मैदान पर। दस विकेट भारतीय टीम के, सात विकेट ऑस्ट्रेलिया के। लेकिन दिक्कत इस बात को लेकर के है कि भाई ऑस्ट्रेलिया के लिए दिक्कत है कि भारत ने एक सौ पचास रन बनाए, ऑस्ट्रेलिया ने कुल मिलाकर के सड़सठ रन बनाए हैं, सात बल्लेबाज उनके आउट हो गए हैं। और सब कुछ अगर ठीक रहा, क्योंकि कल भारतीय टीम के गेंदबाज भी फ्रेश होंगे, सो करके आप उठेंगे नई ताजगी के साथ में, तो हो सकता है कि आप जल्दी जल्दी तीन विकेट भी ले लें। लेकिन क्या ये जीत की गारंटी है कि अगर हमने मान लीजिए कि सत्तर रनों की भी बढ़त ले ली तो भी क्या हम मैच जीत जाएंगे? बिल्कुल, मुझे लगता है कि इस विकेट पर आपके लिए सत्तर इस समय ढाई सौ रनों के बराबर है, क्योंकि जिस तरीके की विकेट है, जिस तरीके से तेज गेंदबाज यहां पर असरदार हो रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद भी मैं एक चीज जरूर कहना चाहूंगा कि मन में डर तो बना हुआ है और बना रहेगा जब तक कि हमारे टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज रन नहीं करते हैं। और टॉप ऑर्डर के बारे में मैं इस बॉर्डर गावस्कर टूर्नामेंट से ठीक पहले भी अगर आप देखें, दसों वीडियो मैंने बनाई, एक एक बल्लेबाजों को मैंने उनके प्रदर्शन के बारे में एनालाइज किया। शुभमन गिल से लेकर के मैंने जायसवाल तक के बारे में कहा कि जायसवाल आउटसाइड इंडिया अब तक विफल रहे हैं वेस्ट इंडीज के खिलाफ अगर छोड़ दिया जाए तो। साउथ अफ्रीका में जायसवाल ने चार इनिंग में बैटिंग की, चारों इनिंग में yashasvi jaiswal flop रहे थे। ऑस्ट्रेलिया में पहली इनिंग थी यशस्वी जायसवाल की, यहां पर खाता नहीं खोल पाए, आउट होकर के चले गए, तो वो भी टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं। इसके अलावा विराट कोहली हैं, आपके kl राहुल हैं, देवदत्त PADDIKAL हैं, फिर आप देखें तो आपके पास में ध्रुव जुरेल हैं, ऋषभ पंत हैं। हालांकि ध्रुव जुरेल और ऋषभ पंत, कम से कम पंत ने तो बहुत अच्छी बैटिंग की आपके लिए, नीतीश रेड्डी ने बहुत अच्छी बैटिंग की, लेकिन ऊपर के चार बल्लेबाजों को तो चलना होगा। तो इसी को जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से भारतीय टीम के टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज अब रन करके देंगे, भारतीय टीम को जिताने की कोशिश करेंगे। और भारतीय टीम को जो नया खूंखार गेंदबाज मिला है, जो एक ऐसा गेंदबाज मिला है जो कि सामने से अब बल्लेबाजों को डरा रहा है, इन पर भी चर्चा करेंगे। लेकिन आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा, इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पूरे डिटेल में इंफॉर्मेशन मिल जाए। और साथ ही साथ अपना जो प्यार है इसी तरीके से बना करके रखिएगा sports talk के साथ में, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कर लीजिएगा इस वीडियो को। भाई सबसे पहले तो हमें समझना होगा, मैं नीतीश रेड्डी के बारे में बातचीत कर लूं, बहुत अच्छा उनका डेब्यू रहा, बहुत शानदार उन्होंने बल्लेबाजी करके दिखाई। और ऋषभ पंत के साथ में ऑब्वियस सी बात है कि उन्होंने एक ऐसी साझेदारी की जिससे हमारी इज्जत बची। कहने का मतलब है कि हम सत्तर अस्सी नब्बे रन पर ऑल आउट हो जाते, लेकिन कम से कम डेढ़ सौ रनों तक हमें ऋषभ पंत ने और नीतीश रेड्डी ने पहुंचा दिया और आखिरी में आकर के अच्छी खासी हिटिंग भी कर रहे थे। अब बात कर लेते हैं दूसरे डेब्यूटेंट गेंदबाज की, यानी कि तीन सौ सोलह नंबर कैप हासिल करने वाले harshit rana की। कमाल की गेंदबाजी की इस गेंदबाज ने, और सिर्फ विकेट इनको जरूर एक मिला है, बड़ा विकेट मिला, इन्होंने ट्रेविस हेड को आउट कर दिया, क्लीन बोल्ड किया वो भी। लेकिन भाई साहब जिस लाइन और लेंथ पर इन्होंने गेंदबाजी की, जिस तरीके से इन्होंने दबाव बनाने की कोशिश की, उसे देख करके लगता है कि इस गेंदबाज में दम है। और इंडियन कंडीशन में कितने सफल होंगे नहीं होंगे ये तो बहुत वक्त की बात है, क्योंकि इंडियन कंडीशन में आपको बहुत ज़्यादा रफ्तार की ज़रूरत नहीं पड़ती, आपको वेरिएशन करना पड़ता है, एक अलग तरीके का स्किल सेट होना चाहिए। लेकिन जितना इनको अब तक हमने देखा है, चाहे वो आईपीएल हो, चाहे वो पहला टेस्ट मैच हो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ में, दमदार गेंदबाज हैं। और दिलीप ट्रॉफी में भी इन्होंने कमाल की गेंदबाजी की थी, तब भी मैंने इनके लिए एक स्पेशली वीडियो बनाया था नीतीश, हालांकि harshit rana के लिए, और मैंने कहा था कि harshit rana जिस तरीके से गेंदबाजी कर रहे हैं सबका दिल जीत रहे हैं। और अब देखें तो इन्होंने कमाल की बॉलिंग करके दिखाई, ट्रेविस हेड जैसे खतरनाक बल्लेबाजों को आउट किया। लेकिन टॉप ऑर्डर के बल्लेबाजों को रन करके देना पड़ेगा अगर आपको PERTH TEST मैच में जीत दर्ज करनी है। कहीं ऐसा ना हो जाए कि टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज ही हमें हरा दें। और इसलिए मुझे डर है, क्योंकि मान लीजिए कि आपने 70 रनों की भी लीड ले ली या 65 रनों की लीड ले ली, ठीक है, और आपके बल्लेबाज भी अगर उसी तरीके से विकेट अगर अपना थ्रो करके चले जाते हैं और पता चले कि ऑस्ट्रेलिया के सामने हम दोबारा 140 150 रन जीतने के लिए देते हैं, तो कोई गारंटी नहीं है कि ऑस्ट्रेलिया की टीम जो है वो पहले इनिंग में अगर 70 पर ऑल आउट होगी तो दूसरे इनिंग में 60 पर ऑल आउट हो जाएगी। हो सकता है कि ऑस्ट्रेलिया की टीम फिर आपके लिए शानदार आपके खिलाफ में बैटिंग करे और 8 विकेट से 7 विकेट से टेस्ट मैच जीत जाए। इसीलिए बहुत जरूरी हो जाता है यहां पर यशस्वी जायसवाल के लिए, बहुत जरूरी हो जाता है यहां पर देवदत्त PADDIKAL के लिए, kl राहुल के लिए और साथ ही साथ विराट कोहली के लिए। kl राहुल ने बहुत अच्छी बैटिंग की आज, बहुत अच्छी बैटिंग की, पूरा जान लगाया, आउट नहीं थे। मिशेल स्टार्क का मैं कभी कमेंट सुन रहा था, वो कह रहे थे कि नहीं kl राहुल आउट थे। ऑब्वियस सी बात है, मेरे नजर में आउट नहीं थे। ऑस्ट्रेलिया के किसी भी A B C D X Y Z किसी से भी पूछेंगे तो वो कहेंगे कि आउट है, लेकिन अगर सच्चाई के साथ में देखा जाए तो kl राहुल आउट नहीं थे। खैर मिचेल स्टार्क को लगता है वो आउट थे, पूरे हिंदुस्तान को लगता है वो आउट नहीं थे, लेकिन कहने का मतलब यह है कि kl राहुल को भी रन करना होगा और यशस्वी जायसवाल को, विराट कोहली को और आपके देवदत्त PADDIKAL को, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के जो गेंदबाज हैं वो भी अब पूरी तरीके से रिलैक्स होकर के आएंगे गेंदबाजी करने के लिए, क्योंकि उन्होंने भी कोई बहुत ज्यादा गेंदबाजी थोड़ी ना की, 50 ओवर की गेंदबाजी की। उसके बाद वो भी ड्रेसिंग रूम में जाकर के बैठ गए, उसके बाद उनको भी बैटिंग में ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ी, 4 गेंद खेल कर करके आउट हो गए। वो भी आज पूरी तरीके से कंप्लीटली रेस्ट लेंगे और जब कंप्लीट रेस्ट लेने के साथ में कल आएंगे गेंदबाजी करने के लिए तो वो भी आपके लिए बहुत घातक हो सकते हैं, वो भी आपके लिए बहुत ज्यादा जो है वो आपको परेशान कर सकते हैं। और इसीलिए मुझे लगता है कि भाई विराट कोहली जो कि बार-बार इस समय फेल हो रहे हैं, मतलब बहुत अच्छी गेंद थी जॉश हैजलवुड की, कोई भी समझ सकता है, कैन अंडरस्टैंड कि भाई आप you know crease से बाहर बैटिंग कर रहे थे, अचानक ही गेंद गुडलैंड से उठी। लेकिन विराट कोहली कोई पहली बार ऑस्ट्रेलिया थोड़ी ना गए हैं, ये नॉर्मल है ऑस्ट्रेलिया में। गुडलैंड से गेंद जो उछल करके आती है तो नॉर्मल सी बात है। आप वीवीएस लक्ष्मण के इंटरव्यू को देख लीजिए, वीरेंद्र सहवाग के इंटरव्यू को देख लीजिए। वीरेंद्र सहवाग ने खुद बताई हुई है, एक मैं उनका स्टैट देख रहा था, कोचिंग दे रहे थे, उन्होंने क्लियर कट कहा है कि भाई ऑस्ट्रेलिया में जो गेंदें इंडिया में गुडलैंड से घुटने के नीचे रहती है, घुटने तक आती है, ऑस्ट्रेलिया में उसी लेंथ से गेंद आपके कमर के ऊपर से निकलती है और आपको यही तो एडजस्ट करना है, बस आप रन बनाने लग जाओगे ऑस्ट्रेलिया में। अगर आपने इस चीज को एडजस्ट कर लिया एज ए बैट्समैन कि यहां पर गुडलैंड से गेंद इतनी उछलेगी और अगर आप उसके लिए वेल प्रिपेयर्ड हो तो आप रन करने लग जाओगे। तो विराट कोहली के लिए कोई सरप्राइज नहीं था जॉश हेजलवुड की गेंद की अचानक या वेस्ट इंडीज की मरी हुई विकेट पर खेल रही और अचानक ही गेंद उछल करके आ गई। ये ऑस्ट्रेलिया में होता है और ये वाका का मैदान है, यहां तो हर दूसरे दिन होता है। हमारे गेंदबाजों ने भी करके दिखाया। हमारे गेंदबाज ने, आप देखें कि उस्मान ख्वाजा को आउट नहीं किया, अचानक ही गुडलैंड से गेंद उछली थी। लेकिन आपके बल्लेबाजों को भी रन करना पड़ेगा। kl राहुल अच्छी बैटिंग कर रहे थे, जायसवाल को लेकर के मैं चिंतित हूं क्योंकि जायसवाल को मैंने पांच इनिंग्स देख लिए हैं, चार इनिंग्स साउथ अफ्रीका में, एक इनिंग ऑस्ट्रेलिया में। It is too early to predict, लेकिन उनको रन करना चाहिए और रन करना पड़ेगा। साथ में आपके विराट कोहली को रन करना पड़ेगा। देवदत्त PADDIKAL भाई अब रन कर दीजिए, इसलिए क्योंकि आप अचानक ही टीम में आए हैं और जब आप एक अचानक खिलाड़ी के तौर पर टीम में आते हैं तो याद रखिएगा कि जिम्मेदारी भी आपके ऊपर में बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। और मैं हाथ जोड़ करके रिक्वेस्ट करता हूं अपने टॉप ऑर्डर से कि भाई पर्थ में अब जीता जिताया मैच है, ऑलमोस्ट जीता जिताया मैच है, और इस मैच को अगर जीतना है तो आपका योगदान बहुत महत्वपूर्ण होगा। प्लीज टॉप ऑर्डर के चार बल्लेबाज योगदान दे दीजिएगा और कम से कम भारतीय टीम को मैच जिताने की पूरी कोशिश कीजिएगा। बाकी आप लोगों का क्या कहना है इस पर आप हमें कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को जरूर लाइक कर लीजिएगा।